अगर आपके truecaller ko kisi ne hack kar liya hai to उसे आप कैसे सही करेंगे, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आपके नंबर का truecaller कोई दूसरा यूज कर रहा है या आपका truecaller अकाउंट कोई दूसरा अपने फ़ोन पे चला रहा है तो उसे आप अपने फ़ोन से ही कैसे लॉग आउट करेंगे, आप उसे कैसे बंद करेंगे जिससे आपके नंबर का जो भी truecaller जो भी बंदा यूज कर रहा है या बंदी यूज कर रही है उसके फ़ोन पे चलना बंद हो जाए। तो इसके लिए सिंपली आपको अपने फ़ोन से एक सेटिंग करनी पड़ेगी। सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने फ़ोन पे truecaller आपको चला लेना है या अपने फ़ोन पे truecaller का अकाउंट बना लेना है। अगर आप पहले से बना रखे हैं तो आपको truecaller इस तरीके से ओपन कर लेना है, और अगर आपने अभी तक नहीं बनाया है अपने नंबर से आपने truecaller, तो आपको सिंपली प्ले स्टोर में जाकर के truecaller आप डाउनलोड करिए। इसके बाद आप उसी नंबर से truecaller का अकाउंट बना लीजिए जो नंबर से truecaller का अकाउंट सामने वाला जो जिसने भी हैक किया हुआ है वो चला रहा है। तो आपको इस तरीके से अपना truecaller अकाउंट बना लेना है। truecaller अकाउंट बनाने के बाद ऊपर यहाँ पे देखिएगा आपको यहाँ पे प्रोफाइल का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे प्रोफाइल पे क्लिक करना है और इसके बाद यहाँ पे ऊपर तरफ आपको देखने को मिलेगा सेटिंग का आइकन, यहाँ पे आपको सेटिंग के आइकन पे क्लिक करना है। सेटिंग के आइकन पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। अभी यहाँ पे नीचे तरफ आपको प्राइवेसी सेंटर का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे प्राइवेसी सेंटर के ऑप्शन पे क्लिक करिए। इसके बाद यहाँ पे आपको नीचे स्क्रॉल करके आना है, देखिए इस तरीके से नीचे स्क्रॉल करके आना है। इसके बाद यहाँ पे देखिए नीचे आपको देखने को मिलेगा डीएक्टिवेट, आपको यहाँ पे डीएक्टिवेट पे क्लिक करना है। डीएक्टिवेट पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके से यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। आपको यहाँ पे तीनों ऑप्शन इस तरीके से आपको टिक लगाना है और इसके बाद एस कंटिन्यू पे नीचे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद फिर से आपको यहाँ पे कंटिन्यू बटन मिलेगी, कंटिन्यू बटन पे क्लिक कीजिए। इसके बाद यहाँ पे don't use this number any more, यहाँ पे आपको फर्स्ट वाला ऑप्शन यहाँ पे इस, इस तरीके से आपको टिक लगाना है। इसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक करना है। इसके बाद फिर से आपको नीचे डीएक्टिवेट बटन मिलेगी, डीएक्टिवेट पे क्लिक कीजिए और डीएक्टिवेट पे जैसे क्लिक कीजिएगा थोड़ी सी यहाँ पे प्रोसेस होगी और आपका जो truecaller अकाउंट है वो truecaller अकाउंट अभी आपका यहाँ से डिलीट या डीएक्टिवेट हो जाएगा। और जितने मोबाइल में भी जिसने भी आपके truecaller अकाउंट को बना के रखा रहा होगा उसके फ़ोन से आपका truecaller अकाउंट डिलीट हो जाएगा, डीएक्टिवेट हो जाएगा। उसके फ़ोन पे आपके नाम से जो अकाउंट चल रहा था वो वहाँ से डीएक्टिवेट हो जाएगा, लॉग आउट हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से अगर आपके truecaller ko kisi ne hack करके रखा हुआ है तो उसको आप बड़ी आसानी से आप अपने फ़ोन से ही लॉग आउट कर सकते हैं। जब भी आपका यहाँ से लॉग truecaller डीएक्टिवेट हो जाता है तो आपको 48 घंटे वेट करना है। 48 घंटे के बाद दो दिन बाद आप दोबारा से इस तरीके से आप अपने फ़ोन पे आप अपना truecaller अकाउंट बना सकते हैं। और दोबारा से आपको यह ध्यान देना है कि आप अपना truecaller का ओ टी पी वगैरह किसी को शेयर नहीं करना है, अपना फ़ोन किसी को नहीं देना है, वरना आपका फ़ोन का जो truecaller अकाउंट है वो दूसरा कोई भी कभी भी हैक कर सकता है।